नमस्कार, स्वगत है आपका हमारे चैनल चार्ज आगंदर मिसा में दोस्तों, अगर आप अपनी लाइफ में कुछ नहीं सीखना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा कने राश अप्रेल, मई, जून 2020 ये बड़ी घटनाई आपका इंतजार कर रही है दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कने राश वाली जातकों के लिए अप्रेल, मई और जून 2020 का महिना कैसे रहेगा वे कौन से बड़ी घटनाई हैं जो आपका इंतजार कर रही है तो यदि आप कने राश की जातक हैं तो वीडियो को आप सुरुष लेकर अंग तक देखेगा क्योंकि ये वीडियो आपके बहुत ही खास और महत्पून रहने वाली है तो चलिए सबसे पहले कने राश की अतकों तमाम ग्रह गोचर इस्थिक कैसे रहेगी तो देखे अगर हम यहाँ पर शूरदेव की बात करें ग्रहों के राजा सूरदेव तो ये आपके अप्रेल के मध में गोचर करेंगे और यहाँ पर बात करें तो देव गुरु ब्रिहस्पत का बड़ा परिवर्तन होगा अप्रेल में 13 अप्रेल को ये आपके छटे भाव से निकल कर कने राश केत को आपके सब्तम भाव अपनी स्वयम की राशी मीन राशी पर गोचर करेंगे मैं जून के महिने में यापके सब्तम यानिकी मीन राशी पर ही गोचर करेंगे कने राश केत को अगर हम बात करें सनिदेव की तो सनिदेव 29 अप्रेल तक आपके पंचम भाव पे रहेंगे इसके बाद अपनी स्वयम की राशी कुम्ब राशी में छटे भाव पे आपके गोचर करेंगे मैं जून के महिने में छटे भाव कुम्ब राशी में ही रहेंगे यहाँ पर अगर हम बात करें राहू देव की तो राहू का भी 11 प्रेल को बड़ा परिवरतन होगा और यह 11 प्रेल के बाद यापके अस्टम भाव याənि की बिर्षभत से मेंस राशी में गोचर करेंगे क्योंकि राहू और केतु यह पहल एक राशी पिछले भाव में आ जाते हैं जब यह गोचर करते हैं वक्त रिष्थते में आते हैं क्योंकि हमेशा वक्री रहते हैं तो केतू भी तुला राशी में आ जाएंगे बिर्शिक राशी से केतू आपके यानि की दूसरे भाव प्या जाएंगे बुद्ध देव की बात करें तो ये आपके राशी के स्वामी हैं और इनका बुद्ध दित राजों का निर्मार होगा सूर्दे को साथ यूती बनाएंगे अप्रेल के महिने में भी बुद्ध दित राजों का निर्मार होगा तो ये थी कुछ ग्रह गोचरी स्थितियां अब इन ही के दर पर जानेंगे कने राश कहतकों की आप के लिए ये तीन महिने कैसर रहेंगे यानि की अप्रेल माई और पर जून कमहिना कैसर रहेंगा आपका कारूबार कैसर रहेंगा कैसर रहेंगा ब्यापार किस्ति कैसर रहेंगी दामपत्त जीवन पारिवारिक जीवन कैसर रहेंगा स्वास्त इजुक्रेशन लवलाइब कैसर रहेंगी तो चलिए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं आपके क केरियर और बिजनेस व्यापार कारूबार की तो देखिए कने राजकेत को कुछ बिशेष घटनाएं जो आपको सावधानी बरतने की जरूरत है इसमें आपको नौकरी में कुछ परिसानियों के सामना करना पड़ सकता है नौकरी छूर सकती है फिर जहां आप जोब करते हैं क कने राजकेत को वहाँ पर स्टाप के साथ मद्भेध हो सकता है और यहां पर आप विशेष रूप से अपने नौकरी को लेकर साहज यनि की काफी सकरात्मक रहें क्रोध ना करें और अपने बड़े अध्यारियों से यही संबंध बेतर बना कर चले तो बेतर होगा बिजने कि बहकावे में आकर कहीं पर भी पैसे अवेश्ट ना करें वरना नुक्सान, घषाता, परिशानिया हो सकती है गारी बाहरण का प्रयोक कम करें वरना करनी राजकेत को दुरगटनाइय हो सकती है बड़ी घठनाइ चुकि हमने पहली कहा कि यह बड़ी घठनाइय आपका इ प्रियोग कम करें यहाँ पर अप्रेल मई जून की महिने में क्योंकि यहाँ पर अगर आप गाड़ी बाहन का प्रियोग करते हैं तो दुरगटना चोट चेपेट लग सकती है स्वास्त कभी शेश रूप से ध्यान रखें किसी कुधार करजाना दे किसी अजनवी पर भरोशा ना करें खासकर इसमें जतना मेहनत करेंगे अगर आप मल लगा कर काम करते हैं तो आपको लाब जरूर मिलेगा लेकिन मेहनत करना पड़ेगा आपको मल लगा के काम करना होगा करने राज कहतकों बेवजे किसे से उलजे ना, किसे से विवाद ना करें, लडाई जगड़े ना करें, वाड़ी पर कंट्रोल बना कर चलें और गाड़ी बाहन का खास का प्रयोग कम करें, वरना चोट चिपेट दुद घटना हो सकती है किसी भी कागजात पर दसकत करने से पहले अच्छी तरह से जाँच परता ले, पढ़ लिख ले, उसके बाद ही आप वहाँ पर साइन करे वरना धोखा भी हो सकता है और पारिवारी के मुद्दे कुछ अंसुल्जे हो सकते हैं, यहां पर कुछ कोट के चेरी के मामलों में भी कुछ परिसानियों के सामना करना पड़ सकता है परिवारी में पेत्रिक संपत्ती, अविवाद, जमीनी, जाजात के उलएकर कुछ समस्याई हो सकती है यहां पर हलाकि अविवाई जातकों के लिए अच्छे रहेंगे और यहां पर उनके विवाद के रिष्टेता होंगे, साधी विवाद का आयोजन होगा साधी विवाद के लिए काफी खुशे न जरेंगे, सुबह मंगल कार होंगे, धर्मी कारियों का आयोजन होगा माता पिता के स्वास्त का विशेश रूप से ध्यान रखें अलाकि उनका सहयोग आपको मिलेगा और यहाँ पर आप अपने घर परिवार के लिए सुक्सादरों में धन कर्च करेंगे धन खर्चों में बृद्धी होगी महतपूर्ण चीजों खरिदारी करेंगे घर परिवार के लिए तो कनिराजगयत को कुछ विशेश घटनाए है जो आपको सावधानी बरतनी है ब्याद व्याद ना करें और किसी कुधार करजन न दे अलाकि रुकाव फसावधन आपको 10% मिलेगा अपरेल के महिने में थोड़ी आपको सावधानी जरूर रखनी है अपरेल के महिने बड़े परिवर्तन होंगे यानि चार ग्रहों का बड़ा परिवर्तन होगा होगा तो सूर्देव का भी कई ग्रहों का परिवर्तन होगा लेकिन अपरेल के महहिने में कई ग्रहों का बढ़ा परिवर्तन होगा और मयत्पूर परिवर्तन होगा फिर मै के महिने में विशेश लप्लब्धिय प्राप्त हो सकते हैं लेकिन मेहनत करने पड़ेगी जून के महिन कुछ नए जिमेदारिरां बढ़ सकते कुछ नई जिम solventारिया आपको मिल सकती है जिसके महत्पूर्ण कारने का मौगा मिलेगा कुछ अच्छे अबसर आपको प्राप्त होंगे कुछ नई उम्मेदें बनेंगे कुछ नई उम्मेदें के साथ आपके लिए बहतर होगा हर पकार के संभावना या आपके लिए बहतर होगी और नई उम्मेदें जगेंगे आपको कुछ करने के लिए पार्टनर्शी पे बिजनेस व्यापार करते हैं तो पारदर्स्ता रखें हलाकि दामपत्य जीवन में जीवन साथी से भी मतवेद होने की योग बन रहे हैं संतान को लेकर कुछ समस्याएं हो सकती है और जीवन साथी के साथ अनवन या फिर तनाव के साथी बने की कोट के चेरी के मामले हो सकते हैं तो आपको इन घटनाओं से सावधानी बरतनी हैं उनके साथ विवाद न करें उनके साथ सकरात्मक शोच के साथ आगे बढ़ें तो बेहतर होगा लब लाइप यानिकी लब पाड़क साथ भी थोड़ी से अन्बन हो सकती है कने राजकत को उनके साथ किसी न किसी प्रकार का विवाद हो सकता है तिसरे पक्ष की वज़े से भी आपको यहाँ पर थोड़ा सा परेशानी हो सकती है इसलिए थोड़ा सा अगर आप कोई तीसरा पक्ष दकाल अंदाजी करता है आप दोनों के बीच में तो तुरुन तप्रतिक्रिया देने की जरूरत है इस्टुडेंट के लिए यहाँ पर एक्जाम जो आपने दिया है उसका रिजल्ट आने का मौका में लेगा और जल्ड आपके फेवर में आएका लेकिन पहले ही सकरात्म एक सोशली साथ आगे बढ़ेंगे स्वाज्त संबन्धी परिषानिया आपको जहलनी पर सकती है स्वाज्त में कुछ गिरावट देखने को मिलेगा कनी राजग गहतर को इन तीन महिनों पर ध्यान दे, फोकस करें, तो काफी बहतर होगा, बाहरी चीजों से परहेज करें, कनी राशकेत को अगर हम बात करें कुछ छुपाई की तो देखें, आपको अप्रेल, मई और जून के महिने में आपको बिश्ण सहस्त इस तरोत का पाट करना है, और एक कपड़े में हरी पांद कर किसी गरीम निर्धन को दान करें, अपने सर से तीन बार उल्टे बार के, गाई को रोटिया खिलाए और गड़ेस भगों को दूरबा की माला पहनाए, और जेतना ज़्यादा हो सके तो आप भगवान विश्ण जी की पूजा राधना करें, तो विशेश लाब साथ बिल आइकन को प्रेस करिएगा, जय शनिदेव